Hello everyone, welcome to school diaries. So lesson number one two three और एक पोएम भी हमने कर लिया है। आज के वीडियो में करते हैं हमारा next poem a good play, Robert Louis Stevenson. So ये है हमारा आज का पोएम। पोएम का नाम है a good PLAY, एक बहुत अच्छा प्ले, बहुत अच्छा गेम जो बच्चे खेलते हैं। सो, ये एक छोटा सा पोएम है, देखिए यहाँ पर बस इतनी सी लाइन है इसमें, ठीक है। तो a good PLAY मतलब क्या, बहुत अच्छे खेल के बारे में आज जो है राइटर हमसे बता रहे हैं। सो पोएम के पोएट कौन है, देखिए रॉबर्ट लुइस स्टीवनसन, ठीक है। तो ये है पोएट का नाम जिन्होंने ये पोएम लिखी है, ठीक है। तो चलिए अब पोएम को रीड करते हैं और उसका मीनिंग समझते हैं। सो, यहाँ पर देखिए दो बच्चे खेल रहे हैं और अपने खेल के बारे में वो आज हमसे बता रहे हैं। We built a ship upon the stairs, all made up of back bedroom chairs. So यहाँ पर देखिए इन बच्चों ने, दो बच्चे जो खेल रहे हैं उन्होंने जो है स्टेयर्स के ऊपर, सीढ़ियाँ होती है ना घर के अंदर, उसके ऊपर उन्होंने जो है एक शिप जैसा बना रखा है। जैसे बच्चे प्रिटेंड प्ले गेम्स खेलते हैं ना, डॉक्टर बन के या फिर कुछ टीचर बन के खेलते हैं, तो इसी तरीके से यहाँ पर ये लोग जो है शिप बना रहे थे, प्रिटेंड प्ले शिप बना रहे थे, ठीक है। तो वो कहाँ पर उन्होंने बनाया था, देखिए स्टेयर केस में। तो यहाँ से देखिए सीढ़ियाँ उतर रही है, यहाँ को जा रही है, तो बीच में जो प्लेस होता है ना, बीच में जो स्पेस होता है, वहाँ पर उन्होंने एक शिप की तरह बना रखा है, ठीक है। वो एक शिप जैसा इमेजिन कर रहे हैं और खेल रहे हैं। और वहाँ पर शिप की सीट किससे बनाई है, देखिए बेडरूम चेयर्स, अपने बेडरूम से वो चेयर्स उठा के लेके आए हैं, कुर्सियाँ लेकर आए हैं और वहाँ पर उन्होंने बैठा रखा है कुर्सियों को और वो इमेजिन कर रहे हैं कि ये उनकी शिप है। And filled it with full of soft pillows to go a sailing on the billows. और उन्होंने अपनी शिप को जो है सॉफ्ट पिल्लोस रखकर भर दिया है। ऐसे ही खेलते हैं ना बच्चे, घर से सारा सामान उठाकर एक जगह कर जमा करके उनसे जो है कुछ कुछ खेलते रहते हैं। तो यहाँ पर ये लोग जो है इमेजिन कर रहे हैं कि ये उनकी शिप है और उसके लिए वो जो है पिल्लोज भी लेकर आए हैं। जैसे कि आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं, खूब सारे पिल्लोज भी उन्होंने वहाँ पर रखे हैं, सॉफ्ट पिल्लोज, अपनी शिप को और भी ज़्यादा कंफर्टेबल बनाने के लिए। To go a sailing on the billows, billows मतलब पानी में, तो इस तरीके से पानी में सेलिंग करने के लिए, सेलिंग करना मतलब पानी में जाना है ना, शिप जैसे शिप क्या करता है, सेल करता है पानी में, है ना, ड्राइव नहीं करता ना, शिप को क्या बोलते हैं हम, पानी में सेल करना। तो पानी में सेल करने के लिए इस तरीके से शिप वाला गेम खेलने के लिए ये सारी चीज़ें उन्होंने कलेक्ट की और वो अब ये खेल रहे हैं। We took a saw and several nails. So saw क्या होता है, जो आरी होती है जिससे ऐसे कटिंग करते हैं से, ठीक है। तो हमने जो है एक सॉ भी लिया और सेवरल नेल्स, बहुत सारी कीलें भी ली, जो हम दीवार में ठोकते हैं ना कील, तो वो सारी चीज़ें हमने ली खेलने के लिए, ठीक है। And water in the nursery pails, और पानी लिया नर्सरी पेल्स में, जो नर्सरी बकेट्स होते हैं, जो जैसे जैसे आपके बीच टॉयस होते हैं, तो उसमें जो छोटे छोटे खेलने वाले बकेट्स मिलते हैं, है ना, तो उसमें जो है हमने पानी भी लिया। तो उन्होंने इस तरीके बकेट्स में पानी भी लिया ताकि वो एक रियल शिप का फीलिंग ला सके अपने गेम में। एंड टॉम सेड, और टॉम ने कहा, Let us also take an apple and a slice of cake. So Tom ने कहा तो चलिए अब हम एक एप्पल भी ले लेते हैं और एक केक का एक स्लाइस भी ले, ले लेते हैं। Which was enough for Tom and me to go on a sailing on till tea. तो जो कि काफ़ी था टॉम और मेरे लिए। तो टॉम देखिए उनके फ्रेंड है जो यहाँ पर हैं, ठीक है। तो टॉम के लिए, तो टॉम ने कहा कि एक एप्पल और एक पीस ऑफ केक ले लेते हैं जो कि काफ़ी रहेगा चाय तक। टिल टी मतलब चाय के समय तक, इवनिंग तक ना पेट भरने के लिए हमें वो काफ़ी रहेगा शाम तक। तो एक एप्पल और एक केक हम खा लेंगे जो कि शाम तक हमारे लिए काफ़ी रहेगा, क्योंकि वो लोग जो है सेलिंग करने का गेम खेल रहे हैं ना, तो शाम के चाय तक काफ़ी रहेगा कि हम एक एप्पल और एक पीस ऑफ स्लाइस अभी खा लेते हैं। तो ऐसे उन्होंने कहा। We sailed along for days and days, और हम जो है सेलिंग करते रहे कई दिनों तक। तो कई दिनों तक वो जो है सेल कर रहे हैं, इस तरीके से वो खेल रहे हैं कि कई दिनों तक वो जो है शिप में सेल करते जा रहे थे। And had the very best of plays, और हमने जो है बहुत ही अच्छा प्ले इस तरीके से किया। इस तरीके से ये जो नाटक, ये जो ड्रामा हम कर रहे हैं, हमने बहुत ही अच्छी तरीके से इसको खेला। हमने इस तरीके से नाटक किया कि हम कई दिनों तक जो है इस शिप में सेलिंग कर रहे हैं। फिर क्या हुआ, but Tom fell out and hurt his knee. तो खेलते खेलते क्या हुआ, उनके जो फ्रेंड है टॉम, वो गिर गए, क्योंकि वो स्टेयर्स में खेल रहे थे, है ना, सीढ़ियों पे खेल रहे थे। तो टॉम जो है वहाँ से गिर गए और हर्ट his नी मतलब अपने घुटनों में उन्होंने चोट भी खा ली। तो देखिए उनके घुटनों में चोट भी मिल गई, तो उनके घुटनों में जो है चोट लग गई और वो जो है वहाँ से गिर गए। कौन? टॉम, ठीक है। There was no one left but me. तो जैसा कि टॉम जो है इस शिप से गिर गया है, अब यहाँ पर कोई नहीं बचा है मेरे अलावा। तो अभी मेरे अलावा इसमें कोई नहीं बचा, क्योंकि शिप में से जो है एक आदमी गिर गया है ना, टॉम गिर गया था, अब सिर्फ यहाँ पर सिर्फ मैं बचा हूँ, मेरे अलावा और कोई नहीं है। तो इस तरीके से वो जो है एक प्रिटेंड प्ले गेम खेल रहे हैं सीढ़ियों के ऊपर। उन्होंने एक शिप बनाकर इस तरीके से खेला और हमें बता रहे हैं कि उन्होंने ये गेम कैसे खेला। तो यही आपका पोएम है, ठीक है। उसके बाद देखिए इसके back exercises, tick the correct option, सही ऑप्शन पे टिक मारना है। The poet built a ship, poet ने जो है शिप किससे बनाया था? बैक बेडरूम चेयर्स, है ना, बेडरूम से जो चेयर वगैरह लेके आके उन्होंने ये शिप बनाया था। The poet and Tom actually sailed till tea. तो देखिए पोएट और पोएट और टॉम ने इन रियल ये गेम कितने देर तक खेला होगा? टिल टी मतलब चाय तक, जब घर में शाम का समय है इन रियल उन्होंने खेला, लेकिन उन्होंने इमेजिन किया कि उन्होंने कई दिनों तक सेलिंग की, उन्होंने ऐसा खेला, बट इन रियल उन्होंने सिर्फ शाम तक ये गेम खेला होगा। While sailing Tom fell out, है ना, सेलिंग करते करते टॉम जो है गिर गए थे उसमें से। तो ये आप यहाँ पर टिक लगाएंगे। और ये देखिए ये सारे सेंटेंसेस हैं और यहाँ पर आपको सूटेबल वर्ड्स लगाकर इन पैसेज को कंप्लीट करना है। सो, यहाँ पर जो है पोएम का समरी दिया गया है, तो आपको इन वर्ड्स को लगाकर ये जो है ऐसे कंप्लीट करना है, ठीक है।
The poet reflects the wonderful childhood days when the poet and his friend Tom built a ship with back bedroom chairs. They also kept some soft pillows before they set out to sail. They carried saw and nails too. They also took water in the nursery pails. Tom suggested that they should also take apple and a slice of cake. All these things were enough for the poet and Tom. They imagined that they sailed for many days. Unfortunately, Tom fell out and hurted his knee. The po- so the poet was left alone in the ship later.
So so, देखा आपने इन दो बच्चों ने जो है कितने अच्छे से एक गेम बनाया और खेला। मतलब इससे हमें ये समझ में आता है, ये पोएट हमें बताना चाहता है कि हमारे पास चाहे जो भी चीज़ हो हमें उसी में खुशियाँ ढूंढ लेनी चाहिए और इन्जॉय करना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि हमारे पास वो सारे खिलौने हो जो दूसरों के पास हो, है ना। तो सब कुछ ना होने के बाद भी खुद क्रिएटिव बनो और खुद अपनी खुशियों को ढूंढने की कोशिश करो, ठीक है। जो है उसी में अपनी खुशियाँ ढूंढो। तो यही जो है पोएट इस पोएम के थ्रू हमसे बताना चाहते हैं, जैसे इन बच्चों ने किया है ना। इनके पास असली शिप तो है नहीं खेलने के लिए, तो इन्होंने जो है जो जो सामान इनके घर में है वो सब लाकर एक साथ इकट्ठे कर कर अच्छे से उन्होंने उस गेम को खेला और वो दिन उन्होंने इंजॉय किया। ओके, सो यही आपका पोएम था a good play.
तो इसी के साथ हमारा वीडियो भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।